नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका Rajkumar agriculture farming में। आज आपके लिए मैं एक बहुत ही ज़रूरी सूचना लेकर आया हूँ। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, जिससे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मुख्यमंत्री अनुदान transformer yojna एमपी सरकार ने दोबारा शुरू कर दी है। जिन किसान भाइयों को अपने खेतों पर ट्रांसफार्मर लगवाना है, उनके वो किसान भाई इस अनुदान पोर्ट का लाभ ले सकते हैं। 16 सितंबर को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया और 21 सितंबर से इसके आवेदन शुरू होंगे। आवेदनों की अगर हम बात करें तो आवेदन कब शुरू होंगे, तो 21 सितंबर से ये आवेदन शुरू होंगे और इसका शुभारंभ 21 सितंबर से शुरू होगा। इसका उद्देश्य मुख्यतः ट्रांसफार्मरों की सुविधा हर किसान भाई तक पहुंचाने की है और हर किसान भाई के खेतों तक बिजली पहुंचाने की सुविधा के हिसाब से एमपी सरकार ने ये अनुदान transformer योजना दोबारा शुरू की गई है। इस अनुदान transformer योजना में किसानों को कैसा क्या सुविधाएँ मिलेगी, किसान भाइयों को जिन किसान भाइयों को बिजली में की समस्याएँ आती थी उन किसान भाइयों के लिए ये योजना शुरू कर शुरू की गई है दोबारा से। पहले ये योजना बंद कर दी गई थी। इस योजना का नाम एमपी मुख्यमंत्री ट्रांसफार्मर अनुदान योजना है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा ये योजना शुरू की गई है और किसानों को ट्रांसफार्मर की सुविधा उपलब्ध कराना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। को किसके कौन कौन से किसान इस योजना के लिए पात्र होंगे, इसकी भी एक विशेष जानकारी है। मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए, राज्य का किसान होना चाहिए और किसान परिवार में कोई भी व्यक्ति सरकारी नौकरी में नहीं होना चाहिए, वो किसान भाई इस सुविधा के लिए पात्र होंगे। और इस फार्म इस की transformer योजना के लिए aavedan kese kare, तो ये ऑफलाइन आवेदन रखे जाएंगे, जो कि बिजली विभाग द्वारा ही आपको आवेदन करना है बिजली ऑफिस में जाकर, और वो ही इस चीज़ का निर्णय लेंगे कि आप इस योजना के लिए पात्र हैं या नहीं। उसी तहत आपको बिजली ऑफिस में जाकर आवेदन करना है और वो ही अप्रूव करेंगे। जब आपको पात्र मान लिया जाएगा बिजली विभाग के ऑफिसरों द्वारा, वो ही आपको पात्र और अपात्र घोषित करेंगे। उन्हीं के द्वारा आपको पूरी प्रक्रिया रहेगी कि आप इस transformer योजना के लिए पात्र हैं या नहीं, उन्हीं के द्वारा आपको पात्र अपात्र घोषित किया जाएगा। पूरी ऑफलाइन आवेदन प्रक्रिया है ये। वहीं अगर हम इसकी बात करें आवश्यक दस्तावेजों की, तो इसमें आपको आवेदन करने के लिए आवेदन फॉर्म लगेगा जो कि बिजली विभाग में द्वारा दिया जाएगा। आधार कार्ड या अन्य पहचान पत्र, मूल निवासी प्रमाण पत्र लगेगा, पते का प्रमाण पत्र लगेगा और बिजली बिल अगर कनेक्शन आपका है तो कम से कम तीन हॉर्स पावर या उससे अधिक का आपके पास कनेक्शन होना चाहिए, या फिर आपको नया कनेक्शन लेना पड़ेगा। जब आप ट्रांसफार्मर अपने खेतों पर लगवाएंगे तो उसके लिए आपको फिर कनेक्शन लेना पड़ेगा। जैसे अगर आपका कनेक्शन नहीं है तो आपको कनेक्शन लेना पड़ेगा। इसकी विशेषता ये है कि किसानों के खेतों तक इसको बिजली को पहुंचाना सरकार का मुख्य उद्देश्य है। जो किसान, जिन किसान भाइयों को सिंचाई में दिक्कतें आती है, उन किसान भाइयों के खेतों तक यहाँ पर बिजली को पहुंचाना है। और अगर छः महीने तक अगर आप, अगर जैसे आपका आवेदन निरस्त कर दिया जाता है तो आप छः महीने तक वापस से आवेदन नहीं कर सकते हैं। जैसे आपका आवेदन अगर एक बार बिजली विभाग द्वारा निरस्त कर दिया गया है तो आप वापस से छः महीने तक आवेदन नहीं कर सकते हैं। हाँ, ट्रांसफार्मर ख़राब होने पर क्या होगा, तो ट्रांसफार्मर ख़राब होने की स्थिति में आपको पिछहत्तर प्रतिशत राशि, जो ट्रांसफार्मर की राशि है वो आपको फिर जमा करनी होगी और चालीस प्रतिशत आपको पहले जमा करनी होगी, तभी आपको दूसरा ट्रांसफार्मर मिलेगा अगर ट्रांसफार्मर ख़राब हो जाता है तो। यदि आप, आप पात्र होते हैं और आपका आवेदन स्वीकृत कर लिया जाता है तो आपको दो घंटे के अंदर ट्रांसफार्मर की सुविधा उपलब्ध कराई जा सकती है। ये भी इसमें एक नियम रखा गया है। अगर हम बात करें तो कितने प्रतिशत राशि आपको जमा करनी होगी, तो पचास प्रतिशत राशि आपको देनी होगी, पचास चालीस प्रतिशत मध्य प्रदेश सरकार देगी और दस प्रतिशत बिजली विभाग स्वयं देगा, बिजली कंपनियां देगी जब आपको अपना ट्रांसफार्मर के लिए आप पात्र हो जाएंगे तो। इसके लक्ष्यों की बात करें तो दस हज़ार ट्रांसफार्मर के लक्ष्य रखे गए हैं और दो सौ मीटर की दूरी तक ग्यारह के वी का लाइन का विस्तार आपके खेतों तक कर, कराया जाएगा। लागत राशि का आपको कम से कम पचास प्रतिशत जमा करना होगा, चालीस प्रतिशत राज्य सरकार करेगी और बाकी का दस प्रतिशत विभाग।